चुनाव से पहले राजिस्तान में आम आत्मी पार्टी ने दस्तक दे दी है दस्तक के साथी अटकोलो का बाजार भी कर्म हो गया है राजिस्तान के रण में आपके सामने चुनोदिया भी कम नहीं है आपके पास अभी कोई बड़ा नाम नहीं है यानि कि आपके सामने रेट के टीले ही टीले नजर आ रहे है लेकिन रेट के इन टीलों में अगर आपको जगह बनानी है तो उसकी चाबी भी कहीं न कहीं आपके पासी नजर आती है बस देखना ये होगा कि आमादनी पार्टी इसका इस्तमाल कैसे कर सकती है और कैसे मरुधरा में एंट्री लेगी कैसे राजिस्तान की तरफ दरवाजी खुलेंगे और कहां है इसकी चावी इन सवालों के बीच आपको बता दें कि आमादनी पार्टी की ए इन जिलों में एंट्री का दर्वाजा खुल जाएगा और वो जिले हैं हनुमानगड, श्री गंगानगर और विकानेर और इन जिलों में एंट्री के लिए चाबी है इंद्रा गांधी नहर, हनुमानगड, श्री गंगानगर और विकानेर की बात की जाए तो यह तीनों जिले नहरी जिले हैं दो जिले श्री गंगानगर और हनुमान गर्तों पंजाब से जुड़े हुए हैं और पंजाब की राधनिती का असर इन जिलों में साभ दिखाई दे सकता है पंजाब से इन तीन जिलों का रिष्टा इंद्रा गांदी नहर से जुड़ा हुआ है और अब इस नहर की बात करें तो ये नहर इन तीन जिनों के लिए जीमन दाइनी भी रही है और मर्त्यु दाइनी भी यानि कि ये नहर इन इलाकों में खेती के लिए जरूरी तो है ही साथी ये नहर इन तीन जिलों के बाशिंदों की प्यास भी बुजा रही है पिछले एक तशक से ये नहर प्रदुशित होने के चलते को ख्यात भी रही है इंद्रागानी नहर की कुँझ राजस्तान विदान सभा के मंदिर में सुनाई दी और पडोसी राजजी पंजाब की फेक्टियों का गंदा पानी इंद्रागानी नहर में छोड़े जाने का मामला एक बार फिर उठा विदायक राजकुमार गोड की ओर से पूछे के सवाल पर जल संसादन मंत्री महेंद धिस सिंग मालविया ने कहा कि इंद्रागानी नहर में पंजाब की ओर से गंदा और जहरिला पानी छोड़ा जाना पूरे राजजी के लिए चिंता का विशे है अब यहां ध्यान देने वाली बार यह है कि परेशानी सिर्फ राजिस्तान की इन तीन जिलों की नहीं बलकि पंजाब की मालवा रिजन की भी है जहां आपका वर्चस्व देखने को मिला नहर की सभाय का मुद्दा पहले भी उड़ता रहा है और अब राजनितिक जानकारों का मानना है कि पंजाब में आप सरकार ने इस मुद्दे को सुल्जा दिया तो राजिस्तान में इसका असर साब दिखाए देगा आम आदमे पार्टी लोगों की दिलों में जगह बना सकती है यह तो थी एक समश्या इसी के साथ ही पानी की समश्या सप्लाए का मुद्दा भी समय समय पर फूटता रहा और यह किसानों के लिए बड़े चिंता का विशय भी रहा है बता दे कि इंद्रा गांदी नहर का अंतिम छोर जैसल मेर तक है यानि कि कुल मिलाकर दस जिले अब अगर इंद्रा गांदी नहर में पानी पूरा और समय पर मिला तो आम आत्मी पार्टी दस जिलों को एक साथ सकती है यानि कि एक तीम और निशाने पर दस जिले तो देखना होगा कि सालों से चली आ रही इस समश्या से आम आदमी पार्टी कैसे निपड़ती है समाधाता नरे सोनी के साथ धिरो रिपोर्ट न्यूस्ट्वेंटी इंडिया